Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Today we learn Introduction to Fundamental Concepts of Chemistry from according to PMC for an MDCAT Preparation book. और ये है केमिस्ट्री का सेक्शन। और पहले पार्ट में जो है पहला क्वेश्चन है कि decimal atomic masses are due to mixture of what. तो इसका मैंने क्वेश्चन लिखकर भी रखा है, मैं आपको दिखा देती हूँ और उसमें इसका आंसर ही होगा आइसोटोप्स। ये इसका आंसर मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। डेसिमल मीन्स के whole number and fractional part separated by a decimal, but in chemistry atomic mass is a whole number of atom and number of protons are same but neutrons are different called isotopes. ये आइसोटोप्स की डेफिनेशन है कि उसमें जो है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो है वो सेम होते हैं, यानी कि उसका एटॉमिक नंबर सेम होता है। जैसे कार्बन का यहाँ भी एटॉमिक नंबर सेम है, यहाँ भी एटॉमिक नंबर सेम है, लेकिन उसका एटॉमिक मास जो है वो चेंज है। यानी एक ट्वेल्व कार्बन भी हमें मिला था और एक थर्टीन कार्बन भी मिला था। ये थर्टीन कार्बन हमें वन परसेंट मिला था और ये ट्वेल्व कार्बन जो है हमें नाइन्टी नाइन परसेंट मिला था। तो मोस्टली हर कोई जो जानता है वो इसके बारे में जानता है कि कार्बन ट्वेल्व होता है, लेकिन कार्बन थर्टीन के बारे में जो है वो कम लोग जानते हैं कि ये इसका आइसोटोप है। तो वो वही जानेंगे जो केमिस्ट्री की स्टडी करेंगे। तो इस वजह से जो है आपको ये स्टडी करनी होगी कि ये इसका जो है आइसोटोप है। तो अगर ये इसका आइसोटोप है और ये इसकी डेफिनेशन है और इसमें जो है सेम नंबर ऑफ़ प्रोटॉन है, तो उस हिसाब से उसका आंसर होगा आइसोटोप्स। क्योंकि इसमें क्या होता है कि पूरा जो एटॉमिक मास है, पूरा एटॉमिक मास डिवाइडेड होता है, कोई भी एटॉमिक मास हर एटम का हर एलिमेंट का डिवाइडेड होता है उसके प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स में, यानी उसमें जितने नंबर ऑफ़ प्रोटॉन होंगे उतने ही नंबर ऑफ़ न्यूट्रॉन होंगे अगर उसका इक्वल मास जाके बनता है तो। अगर उसका इक्वल मास नहीं बनता, जैसे कार्बन थर्टीन है तो कार्बन थर्टीन में जो है वो है, जो कार्बन थर्टीन में सिक्स प्रोटॉन है और सेवन न्यूट्रॉन्स हैं, तो ये एटॉमिक मास हो गया इसका। तो इसमें सेवन न्यूट्रॉन्स हैं कार्बन थर्टीन में, एक न्यूट्रॉन ज़्यादा है कार्बन ट्वेल्व वाले से। तो ये इसमें ये चेंजिंग है कि न्यूट्रॉन चेंज हो जाते हैं तो उसको हम आइसोटॉप्स कहते हैं कि ये इसका आइसोटॉप है। इस तरीके से हाइड्रोजन का भी आइसोटॉप है, हर एलिमेंट्स के आइसोटॉप्स होते हैं। तो जो है आइसोटॉप्स की वजह से ही उस एटम की जो है आइडेंटिटी होती है, यानी एटॉमिक नंबर की वजह से जो है एटम की आइडेंटिटी होती है और उसका जो एटॉमिक मास है वो उसके आइसोटॉप्स को डिफाइन करता है। तो आइसोटॉप की डेफिनेशन भी मैंने यहाँ पे लिखी हुई है कि उसमें जो है same number of atomic number होता है बट चेंज मास नंबर, तो is called isotopes. अब हम आते हैं उसी क्वेश्चन फर्स्ट क्वेश्चन पे कि इसका आइसोटॉप क्यों है आंसर, क्योंकि एलोट्रॉप्स तो नहीं हो सकता। एलोट्रॉप्स होता है कि different forms of same elements, तो ये भी नहीं हो सकता क्योंकि ये फॉर्म्स की बात कर रहा है, यहाँ पे एटॉमिक मास की बात नहीं कर एटॉमिक, क्योंकि यहाँ पे एटॉमिक मास की बात कर रहा है जो कि आइसोटॉप्स में ही आते हैं और एलोट्रॉप्स में फॉर्म्स आते हैं, एटॉमिक मास नहीं आता, तो इस वजह से एलोट्रॉप्स भी नहीं होगा। और इम्प्योरिटीज़, इम्प्योरिटीज़ का भी जो वो पूछ रहा है तो उसमें एटॉमिक मास का कोई भी रिलेशन नहीं है। और आइसोमर्स में, आइसोमर्स में क्या होता है, सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है और चेंज जो है स्ट्रक्चरल फार्मूला होता है, यानी उसमें फार्मूला का जिक्र होता है, तो स्ट्रक्चर का जिक्र होता है, तो उसमें पूरे कंपाउंड के फार्मूले का जिक्र होता है। तो यहाँ पे एटॉमिक मासेस का जिक्र हो रहा है जो आइसोटॉप्स के साथ रिलेट करते हैं, तो इसका आंसर आइसोटॉप होगा। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे कि one mole of S O two contains how many grams of S O two और how many grams of oxygen. तो वो हम यहाँ पे फोर ग्राम पहला ऑप्शन देखेंगे कि एटम ऑफ एस ओ टू है, लेकिन ये four gram of atom of S O two, तो एस ओ टू में फोर ग्राम एटम के एस ओ टू तो नहीं होते हैं, तो इस वजह से ये भी नहीं होगा। उसके बाद बी है कि six point zero two into ten power twenty three atoms of sulphur. अब ये एवोगेड्रो ने वैल्यू दी थी सारे ही एटम्स और आयंस और मालिक्यूल्स के लिए six point zero two into ten power twenty three, तो ये हो सकता है, तो अभी हम इसको ऑप्शन में रखते हैं। सी में आते हैं, सी में वन पॉइंट एट वन ऐसी कोई वैल्यू उसने नहीं दी थी, तो मालिक्यूल्स ऑफ एस ओ टू यहाँ पे आगे लिखा हुआ है। अगर यहाँ पे सिक्स पॉइंट ज़ीरो टू लिखा होता वन पॉइंट एट वन की जगह पे, तो हम जो है यहाँ पे इसको टिक करते। पर डी में क्या है, डी में है six point zero two into ten power twenty three atoms of oxygen. तो ऑक्सीजन के एटम से ज़्यादा उससे पहला जो नंबर आता है वो आ, सल्फ़र का आता है, और सल्फ़र के इतने एटम होते हैं उसमें सिक्स पॉइंट ज़ीरो टू जो वैल्यू उसने दी थी ना, वो ऑक्सीजन के एस ओ टू में, एस ओ टू में ज़्यादा जो परसेंटेज है वो सल्फ़र की है, तो ऑक्सीजन की नहीं है। तो इस वजह से जो है ऑक्सीजन नहीं होगा और सल्फ़र को हम देखेंगे तो सल्फ़र को ही टिक करेंगे। एस ओ टू में ज़्यादा जो उसकी परसेंटेज है वो सल्फ़र की ही है, तो इस वजह से उसमें एटम्स जो होंगे वो उसने जो दी थी वो सल्फ़र के लिए कहा था, इसलिए इसमें आंसर होगा ये बी के six point zero two into ten power twenty three atoms of sulphur होगा।